बहुत कोशिशों के बाद भी बाज़ार जैसा चटपटा और टेस्टी Chaat masala नहीं बनता। तो आइए एकदम सीक्रेट तरीके से चाट मसाले की Recipe मैं आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत ही बेहतरीन, बाज़ार से कई गुना ज़्यादा चटपटा और कई गुना ज़्यादा अच्छा। और इस वीडियो में आपको कई सारे ट्रिक बताऊंगी जिससे कि Chaat masala बहुत ही बढ़िया, एकदम चटपटा और टेस्टी बनेगा और किसी भी नाश्ते या खाने का स्वाद बहुत बढ़ा देगा। पूरी वीडियो लास्ट तक देखिए, आपको ये बहुत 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 ज़्यादा पसंद आएगा।
Hello everyone, welcome back to my channel creative class Sarika और मैं हूं SARIKA. तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस बहुत ही मज़ेदार सी Recipe की।
बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट पर आज की Chaat masala बना रही हूँ मैं, जो एकदम परफेक्ट और एकदम बढ़िया चटपटा बनती है। तो आपको लेना है कोई भी पैन ले लेना है, कढ़ाई ले लेना है, बिना तेल या घी डाले पहले पैन को गर्म कीजिए। फिर इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून भर के धनिए के बीज। अगर आप धनिए का पाउडर ले रहे हैं तो उसका भी तरीका बताऊँगी कि आप उसको कैसे यूज़ करेंगे, तो वीडियो के लास्ट में बने रहिए। जितना धनिया लेना है उसका आधा हमें जीरा लेना है, यानी दो टेबलस्पून धनिया, एक टेबलस्पून जीरा, हाफ टेबलस्पून डाला है मैंने अजवाइन। ज़रूर से डालिएगा, बिल्कुल भी ये सारी चीज़ें स्किप नहीं करना है। हाफ टेबलस्पून इसमें डाल देंगे काली मिर्च के दाने, और काली मिर्च के दाने डालते समय आपको ध्यान रहे कि ये अगर ज़्यादा डाल देंगे तो Chaat masala तीखी हो जाएगी, इसलिए क्वांटिटी का आपको बहुत ही खास ख्याल रखना है। दस दाने हम डाल देंगे इसमें लौंग के, और अब इन सारी चीज़ों को हमें भूनना है एकदम धीमी आंच पर। बस जैसे ही हल्का सा क्रिस्प हो जाते हैं ना, फिर इसमें हम एक और सीक्रेट चीज़ डालेंगे जिसका आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है जिसको, और ज़रूर से डालना है। तो पहले इन सारी चीज़ों को हल्का सा भून लीजिए। आपको लगे कि ये क्रिस्प होने लगे हैं और थोड़ी सी तड़कने की आवाज़ आने लगती है। एक बड़ा चम्मच भर के सौंफ, आप मोटी बारीक कोई से भी ले सकते हैं, और जीरा और धनिया हल्का सा भुनने के बाद सौंफ डालना है क्योंकि ये जल्दी भुन जाते हैं, और अगर ज़्यादा भून देंगे ना तो सौंफ का जो टेस्ट है ना वो थोड़ा सा ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर एक टेबलस्पून मैंने सौंफ डाल दी है, जितना जीरा उतना ही सौंफ। और अब इन सारी चीज़ों को हल्की आंच पर अच्छी तरीके से भुनना है। भूनते समय आपको ध्यान रखना है कि कोई भी चीज़ डार्क नहीं होनी चाहिए, एकदम कुरकुरा हो जाए उतना ही इसको भुनना है, नहीं तो चाट मसाले का कलर थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। टेस्ट में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, लेकिन कलर थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। बिल्कुल बाज़ार जैसा चाहते हैं तो इसको हमें क्रिस्प होने तक ही भुनना है। तो देखिए कलर एकदम हल्का ही है लेकिन अच्छी तरीके से क्रिस्प हो गए हैं। मैंने इसको धीमी आंच पर भुना है, लगभग दो तीन मिनट के लिए भून लीजिए तो काफ़ी हो जाएगा। अब इसको हम निकालेंगे अलग प्लेट में, गैस का फ्लेम बंद करके। आप देखिए कितना बढ़िया से भुन गया है और एकदम डार्क नहीं हुआ है। इसको अलग प्लेट में निकाल देंगे और पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। बाद में हम इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे जिससे आपकी Chaat masala एकदम मज़ेदार, एकदम चटपटी बनेगी। तो प्लेट में निकाल दिया है मैंने, इसको हम अच्छी तरीके से नॉर्मल टेम्परेचर पर ही ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। बहुत बार अच्छा Chaat masala बनाने के चक्कर में हम बहुत सारे गरम मसाले डाल देते हैं जिससे कि उसका टेस्ट बिल्कुल गरम मसाले या फिर Sabji masala की तरह हो जाता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखने की वाली बात यही है कि हमने जो भी यहाँ पर सीक्रेट ट्रिक बताए हैं ये सारे अगर ध्यान रखेंगे तो Chaat masala एकदम परफेक्ट बनेगी, जैसा कि मैं आपको पीस के इसके दिखाऊँगी। आपको देखने में तो क्या, खा के भी पता नहीं चलेगा कि आपने इसे घर पर तैयार किया है। देखिए सारी चीज़ें भुन गई हैं और भुनने का सबसे ज़्यादा ख़ास तरीका यही है कि अगर आप इसको हाथों से इस तरीके से मसलें तो सारी चीज़ें टूटनी चाहिए।
अभी अच्छे तरीके से ठंडे हो गए हैं तो इसको डालें एक साफ़ और सूखे मिक्सी के जार में। मिक्सी के जार में नमी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। और ये सारे के सारे जो साबुत मसाले हैं इन्हें हम डालेंगे और पहले हम इनको पीस लेंगे। थोड़ा सा इसको कोर्स पीस कर तैयार करेंगे, फिर इसमें बाकी के पाउडर ऐड करेंगे जिससे कि मसाला एकदम महीन हो जाएगा। तो यहाँ देखिए मैंने इनको एक दो बार मिक्सी को चलाया है और ये कोर्स पाउडर रेडी हो गया है। जैसे कि सारी जो भी चीज़ें हमने डाली थी ना साबुत मसाले, वो अच्छी तरीके से इसमें पिस गए हैं, लेकिन थोड़े से दरदरे हैं। तो अब इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे जिससे कि चाट मसाले का कलर और टेस्ट दोनों चेंज हो जाएगा। तो अब इसी जार में हमें डालना है काला नमक, लगभग एक बड़ा चम्मच डाल रही हूँ मैं। काला नमक ही डाल लीजिएगा, सेंधा नमक नहीं डालना है। और काला नमक के साथ ही हमें थोड़े से सफ़ेद नमक डालने हैं, तो मैं हाफ़ टी स्पून जितना डालूंगी, क्योंकि बहुत सारा नमक डाल देंगे ना तो टेस्ट ख़राब हो सकता है। तो सफ़ेद नमक डालने के बाद अब डालना है हमें अमचूर पाउडर, ताकि चटपटा टेस्ट आए। अमचूर पाउडर की जगह पर आप इमली का पाउडर भी ले सकते हैं, या फिर आप सिट्रिक एसिड यानी जो नींबू का फूल होता है ना, वो भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे एकदम चटपटा और टैंगी टेस्ट आएगा। एक टेबलस्पून डाल देंगे इसमें अदरक का पाउडर यानी सौंठ का पाउडर, और अब थोड़ा सा हींग, बिल्कुल चौथाई छोटी चम्मच जितना डालना है, और ज़रूर डालिएगा। ये देखें, बस थोड़ा ही ऐड कीजिएगा। और अब अब हमें इसको पीसना होगा। तो एकदम पल्स मोड पे हमें लगभग दो से तीन सेकंड के लिए इसको अच्छी तरीके से पीसना है, ताकि जो दरदरा सा मिक्सचर दिख रहा है ना, एकदम बारीक हो जाए, जैसा कि बाज़ार वाले चाट मसाले में होता है। तो मैं यहाँ पर इसको थोड़ा-थोड़ा करके चलाऊँगी और ध्यान रहे, अगर आप बहुत सारा पीस देंगे ना तो मसालों से ऑयल रिलीज हो जाएगा, जिससे कि जब हम चाट मसाले को स्टोर करते हैं तो उसमें गांठें पड़ जाती हैं। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि अच्छे से मसाला पिसा हो और उतना ही टाइम लिमिट हो कि अच्छे से मिक्स हो जाए, बारीक हो जाए, तब आपको मिक्सी रोक देना है। और आइए एक बार चेक कर लेते हैं। वाह, आप देख सकते हैं चाट मसाला कितना गज़ब हुआ है, एकदम महीन हो गया है। और देखिए एकाएक इसका कलर भी चेंज हो गया है। जो हमने साबुत मसाले डालने के बाद जो पाउडर वाला डाला है ना, उससे इसका कलर एकदम से चेंज हो गया है। आप एक बार इस चाट मसाले को ज़रूर ट्राई करना, देखिए कितना महीन बना है, अच्छी तरीके से पिस गया है ये। अब इसको और पीसने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, अब आप इसको अपने मनपसंद किसी भी बॉक्स में भर करके लगभग दो से तीन महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। फ्रिज में अगर रखेंगे तो चार पाँच महीने के लिए हो जाएगा। मैं इसे सिर्फ एक महीने के लिए बनाती हूँ क्योंकि मेरे घर में चाट मसाला सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। हर तरह के नाश्ते में, किसी भी फ्रूट सैलेड में, मेरे घर में बच्चे बहुत पसंद करते हैं चाट मसाला, इसलिए मैं इतना सारा एक महीने में ही यूज़ कर जाती हूँ। तो देखिए मैं ये सारा का सारा एक अलग प्लेट में निकाल दिया है। थोड़ी देर इसको ठंडा होने देंगे। पीसने के बाद ना मिक्सी में थोड़ी सी गर्माहट आ गई है, जिससे कि जो पाउडर है हल्का सा गर्म हो गया है। तो मैं इसको थोड़ा सा ठंडा होने दूंगी और उसके बाद इसको कांच के कंटेनर में भर के रख देंगे। तो देखा आपने कितना आसान है चाट मसाला बनाना, क्योंकि बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आई थी चाट मसाला घर पर बनाना।
मुश्किल है या फिर बाज़ार जैसे नहीं बनते। बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आई थी तो मैंने एकदम परफेक्ट विधि से बताया है और जो भी मैंने मेज़रमेंट बताया है इसी हिसाब से सारी चीज़ें डालिएगा तो Chaat masala एकदम परफेक्ट बनेगी। किसी भी ग्लास के जार में या फिर प्लास्टिक के जार में आप इसको स्टोर करें, फ्रिज में भी रख सकते हैं और बिना फ्रिज के भी। कैसी लगी लिख के बताइए और कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और शेयर कीजिएगा अपने ढेर सारे फ्रेंड्स को, ताकि जो लोग ये वीडियो नहीं देख पाए उनको भी ये वीडियो पहुंच जाए, ताकि वो भी चाट मसाले बना सके आसानी से। किसी भी अपने फेवरेट स्नैक्स के साथ, फ्रूट्स के साथ आप इसे सर्व कीजिए। पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और रोज़ नई वीडियो बनाने के लिए सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए एंजॉय कीजिए, कल फिर मुलाकात होगी एक और नई Recipe के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.